चलिए तेईस एक दो हज़ार इक्कीस R R B N T P C exam analysis करने वाले हैं, जो कि अब second shift का हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं। फर्स्ट शिफ्ट का हमने कर दिया है, जो नहीं देखे वो जाकर देख सकते हैं। देखिए बहुत सारा क्वेश्चन हमारे पास अब आ चुके हैं, तो चलिए हम लोग एनालिसिस करते हैं कि क्या क्वेश्चन आया है। तो पहला जो क्वेश्चन आया है, तैरता हुआ पहला विद्यालय कहाँ खोला गया था? तो देखिए ये मणिपुर में खोला गया था, ठीक है। कहाँ कब खोला गया था? तो ये 2017 में खोला गया था। कहाँ? मणिपुर में, पहला तैरता हुआ विद्यालय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, निर्भया मिसाइल का मारक क्षमता कितना है? देखिए 1000 किलोमीटर, ठीक है, कितना है? 1000 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया है, धूमर लोकनृत्य कहाँ का? देखिए झूमर नहीं, धूमर लोकनृत्य कहाँ का है? तो ये राजस्थान का है। धूमर कहाँ का है? ये राजस्थान का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया है, देखिए ये क्वेश्चन दोहराया गया है कि हार्ड डिस्क कौन सा मेमोरी है? तो ये सेकेंडरी मेमोरी है। हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क कौन सी मेमोरी है? तो ये पूछा गया था दो तीन दिन पहले और फिर पूछा गया है, तो ये सेकेंडरी मेमोरी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया है वो है, पद्मावत के लेखक कौन है? देखिए पद्मावत के लेखक पूछा गया है, तो ये मलिक मोहम्मद जैसी, मलिक मोहम्मद जैसी। जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया है वो है, मॉडम किस में लगाया जाता है? देखिए मॉडर्न नहीं मॉडम है, ठीक है, मॉडम, मॉडम, ठीक है। मॉडम किस में लगाया जाता है? जो कि सीपीयू में लगाया जाता है, सीपीयू में, चाहे आप चाहे पेन ड्राइव कह लीजिए, तो वो कहाँ लगाया जाता है? सीपीयू में लगाया जाता है, कोई भी डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए, कॉपी करने के लिए, पेस्ट करने के लिए, मतलब सीपीयू में डालने के लिए या फिर मेमोरी कार्ड में लेने के लिए भी हम लोग सीपीयू में लगाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है कि छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर, छत्तीसगढ़ की राजधानी पूछी गई है रायपुर। और उसके बाद जो क्वेश्चन पूछा गया है, हैदराबाद का चार मीनार किसने बनाया था? तो हैदराबाद का चार मीनार कुली कुतुब शाह, ठीक है, कुली कुतुब शाह ने बनाया था, कुली कुतुब शाह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है, देखिए नसरुद्दीन मोहम्मद बलबन, देखिए नसरुद्दीन मोहम्मद बलबन का शासन कब से कब तक रहा? ठीक है, कब से कब तक रहा? तो ये बारह सौ छियासठ से बारह सौ छियासी तक रहा था, ठीक है, यानी दस साल। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि यूएनओ में कितनी बार भारत अस्थायी सदस्य रहा है? ठीक है, यहाँ कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये समझ लीजिएगा, अस्थायी, अस्थायी नहीं अस्थायी सदस्य रहा है, तो आठ बार जो है भारत ने यूएनओ में अस्थायी सदस्य रहा है, ठीक है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है वो है कि चंपारण के आंदोलन में महात्मा गांधी को किसने सहयोग किया था? तो ये राजेंद्र प्रसाद। किसने सहयोग किया था? राजेंद्र प्रसाद ने सहयोग किया था। उसके बाद ही आंदोलन को आगे बढ़ाया गया था। फिर एक पूछा है कि अट्ठारह सौ सत्तावन, देखिए यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह के दबाने के बाद जो अंग्रेजों ने बहादुर शाह जफर को कहाँ भेज दिया था? तो ये रंगून भेज दिया था। कहाँ भेज दिया था? रंगून भेज दिया था, यानी बर्मा की राजधानी, उस समय बर्मा थी तो वहाँ की राजधानी रंगून भेज दिया था। तो इतने क्वेश्चंस आए हैं, उसके बाद हम लोग और भी क्वेश्चंस आएंगे तो हम लोग फर्स्ट शिफ्ट और second shift का सारा जो क्वेश्चंस आएगा वो रिव्यू हम करेंगे, यानी एनालिसिस करेंगे। फिलहाल हमारे पास इतने क्वेश्चंस आए थे।